नमस्कार दोस्तों अभी हम बैठे हैं लोधा के और एक कॉंट्रेक्टर के साथ जिनका नाम है मारूती पंचाव और उन्होंने भी कासारियों में काम किया है तो मारूती जी आपने कासारियों में कहां पर और कौन से साल में काम किया है मैं कहसा रएव में 2011 तेरा प़ोड में काम किया हूँ व्यादर कहकी किया हूँ को तो यह ताइलिंग का करते हैं यानि यानि फलोर टाइल बात्रूं टाइल्स वालाटिस के वाल टाइल्स किचें प्लैट्फॉर्म विंडोसिल्स यह सारे काम उन्होंने किए है तो अब आप बताएगे और यह कौन से साल में किया हुआ है पहला सवार के इसमें से आपने कमाया या गवाया इसमें तो हम कुछ भी कमाया तो नहीं लेकिन जो कुछ जिल्लेकि में कमाया था वो जाके गवाया दिया या और भी बिजनेस में जो आपने कमाया था वह इसमें डाल दिया वह इसमें भ Beim ठीक है और अभी तक वो वापस नहीं मिला है अभी तक वापस नहीं आपकाशस्च नहीं मिला है अपने क्लेम कहीं पर किया है मैं excitator अभी तक मीटिंग मिटिंग मतलब रेकनसिलियेशन के मिटिंग लेकिन वह उचित रखम हमारे सामने कोई रह नहीं रखा देया करके इसके लिए मिटिंग सक्षिस्पून नहीं किया थी लेकिन आपने बेजिकली लाखों गवाए हैं आपके उपर क्या भी थी हमारे उपर एवितिया करके हम तो हम तो पांचाल मतलो पहला कार्पेंटर हमारा पुरा बिजनेस हैं लगवपक 25 साल के उपर यह मंगा क्या और हमको यतना परिशान हुआ कुछ पैसा नहीं मिला लेबर का फैसा देन्ने के लिए पहला तो हम आपको वर्क्शोप के उपर यह गिर्वी रखा था अच्छा वर्कशोप को गिर्वी रखा था और वह भी हम पैसा टाइम पर नहीं देपाया तो उसके लिए वो वर्कशोप हंको कम हाव में मतलब देना पड़ा मरजनच से देने का था था हमको बेचन पड़ा टो बेतना प तो दोस्तो हम देख रहे हैं कि फ्लैट ओनर्स की तो जो हाल होती है फ्लैट खरीदने वाले वालों की जो हाल होती है वो तो हो ही रही है हम समझ रहे हैं लेकिन साथ में हम ये भी देख रहे हैं कि other side of the story जो लोग building बनाते हैं contract के basis पे बनाते हैं उनका क्या हाल होता है लोधा के side पर यानि कि लोधा का जो brand image आपके सामने बना हुआ है वो brand image के पीछे का कड़वा सच क्या है ये मैं आपके सामन उसे हमेशा से रखते आया हूं और यही मैं अभी भी रख रहा हूं ये brand image के सामने brand image के पीछे क्या है क्या चुपा हुआ है तो आप यह बताईए कि system से काम होता है क्या पहले ये बताईए यदि हमको यह work powder दिया जाता है या ये work powder कि इस सबसे काम होता तो हम अभी तक लो इससे पहले वह एक दिखता है नहीं है उसके सब से विल्कुन होता है उदर ना अर्टेट का कोई ड्राइंग होता है निक इसके साथ बड़े आत्मी के साथ मीटिंग होता है बस सुपरवाइजर आएगा और वह साइट इंचारज लोदा के तरफ से हो तो यह तो झादा करताए्ट वहाइशा है पिर गलत करवाता है अब एक उधारणो को मैं दे रहा हूँ स्लरी सिंमेंट को का Hal तो फ्लोर के ऊपर टाइल्स डालने से पहले, सिमेंट सलरी डाला जाता था वाटर्पूफिंग उले छोटे चोटे क्रायक से क्लॉस करने के लिए सीमेंट कहा ला जाता है और पानी बिसलेक्ट के लिएप सेये रात게 दाला से वाटर निक्सटर भी गाला जाएगा क्रेंग य और आपका जो काम होता था यानि आपके सिस्टम में साइट इंजीनियर ने ऐसे कौन से काम है जहां पर उसने खुद शौटकट करवाए अच्छे बहुत काम सब्सक्राइब करने का दो कुदे वर्क प्रण नहीं देते हुए काम करने का सही रले से लाइन में दे अधर करवा तर स leaning से बचल की नहीं में मिलशा में सकता है दे फ़लें टील्व या फ्लोर्वाईज दिल्षर ऑं प्लोर यो फ्लोर का पूरा कूरा काम करना भी आपके टो जेड करना होता है तब जाके आप बिल डाला और अगर यह काम में थोडा सा छोड़ दिया जाता है कि यहाँ पे फ्लंबर के लिए छोड़ दो यहां पे लाइट निज सब्सक्राइब के लिए चोड़ तब ही आप बिल नहीं डाल सकते हैं नयहों पुरा और फिर यह बिल समय के बार से बिल्ब्रытित के बार बार को कि या है जहने एक महिदने के बीडिन वह काम दूसरा तो नहीं में यह एक सवाल क्या के taki इसमें लिखा हुआ है कि 37 दिन के अंदर आपको बिल डालना चाहिए आपके काम के बिल डालने चाहिए यह बरबाद है लेकिन हमको तो पच्छास पच्पन दिन के बाद पेमेंट आता है तो दो महिने के बाद पूरा पेमेंट आ जाता है कम 25-30 परचेंट तो कैंट अटा है करता है κα्ट हो जाता है मतलब करते हैं चीं या काट चना हे उभीक स्केल फेक्राइब करता है परकाकट मिलता है वह 70 परसेंट ही उस में से किया आपका वर्किंग चैपीटल पूरा छूट जाता है बिल्कुब नहींık अच्छा जयानि वह भी खूटताएं आपको वर्किंग कैपिटल भी खूटता इनु ठीक है तो इस तार से एक समय में आपके उत्ने अंडर से लुदा के ंंडर कितने चले जाते हैं कि आपके जो पैसे जो लोगां के साइट पे चला जाता है साइट के अंदर बूच जाता है वह निकलना चाहिए तो फाहिला बाद तो दो तीन-चार मैना पैसा मिलता है ने तर उसके अंदर वही टाइम में सुर्विल में दस लाख लुगा फसा हुआ जाता है यानि यह कहना सही होगा कि जितना काम करेगा और फस्ते पस्ते जाता है अच्छा आपका वर्किंग कैपिटल उसके अंदर पस्ते जाता है और निकालना रहता है वो सब लास्ट में निकालना रहता है सब होने के बाद अब यह सब होने के बाद मिकालने के चक्कर में क्या होता है उसका सिस्टम क्या है उसमें आपका अनुबव क्या है सब मिकालने के लिए जो कुछ पेपर वर्ट कम्प्लियर करना चाहिए वो उदर से जो साइट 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 से यह चाहिए वो सिगनेटरो रहें करना कर देते ओ सिपर वाइजर के लिएिंगे देना चाहिए साइट एंजिनियर बिल पास करना चाहिए, बिल पास करके अकाउंट्स डिपार्टमेंट में डालने चाहिए, तो उनका सिग्नेचर नहीं होता है, तब हम बिलिंग में नहीं लेता है, यानि आपने बिल दे दिया, लेकिन वो बिल साइट सुपर्वाइजर तक अटका अटक में आपसे एक और सवाल कर रहा हूं, यहाँ पर नहीं होता है, यहाँ पर आपसे एक और सवाल कर रहा हूं, यहाँ पे उन्होंने लिखा है, आइटम्स तो भी प्रोवाइड़ वाइड़ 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 एम्प्लोयर, मतलब लोदा, वाटर इन इलेक्रिसिटी रिक्वाइड फॉर पर कंस्रक्शन शेल बी सप्लाइड बाइड बाइड एम्प्लोयर अट वन कॉमन पॉइंट ओन एवर पानी और दो पॉइंट पे आपको बिजली दिया जाता है तो यहां से आप केबल लेके पूरे यानि जो भी काम करने का होता है इलेक्रिसिटी को काम करने का रहता है अब केबलिंग डालोंगे शम्जों पंधरा बीस पचिस आग में जितना भी काम करेगा तो उतना पास- सब्सक्राइब करें तो ग्राउंड फ्लोर तक आप उसका केबिलिंग करोगे अपने गर्फ़र फिर उसी को लेके आप छे 6 फ्लोर भी जाओगे और इसे ओपर जाएगा बाद में 7 माले पर रहेगा उसका आप माले तक लेके जाने का बड़ेगा साथ में 6 फाथ माले तक वहां से आएगा और पानी पानी का भी ऐसे उठा के गुम हुआ। इसमें लिखा हुआ है vertical transportation is contractor scope यानि उपर नीचे ले जाना वह सब आपके scope में आता है और यह labor camp facility shall be provided by employer on chargeable basis मतलब आपने labor रखा था आपने कितने labor रखे था आपने 25 के उपर labor रखा था था गर थीक है तो पच्छिस लेबर लोधा के labor camp में रहे लोधा के labor camp में रहे रहे और कोई labor रहे बाहर रहे रहा था था तो वह तो उसका पर लेबर केंप में कितना चार्ज करते हैं वो चार्ज करते हैं नृण टकर रहने की सुविधा सुविधा है मतलब और सोने को जगह मिलता है अच्छा तो यह है उनका लोधा का लेबर कैन जहां पर आपके आग्मी जाके रहते हैं ठीक है अच्छा दूसरी बात के completion certificate यहां पर मैं final bill की बात कर रहा हूं आपके work order में ऐसे लिखा है अपन थरो verification of the final bill and other submissions as mentioned and due certification the project manager shall issue a work completion certificate to the contractor आपको एक work completion certificate दिया जाता है मैं रे वेना कमत है कि आरटी का भी में में जो काम किया उसको मैंने काम final होने थह एक पैसा भी नहीं मेर उपर मिला या रे one का भी नहीं मिलनका आपके अर्टीक तो उसमें समझो निहाना 내 है रवं का पासा नहीं मिलता है तो यह प्रोसेचकश पैसा अब्धी तक हम पहुचा ही नहीं एक मिन्हीं दिक लिए फिर से मैं समझता हूँ आठिका नाम का जो बेडिंग है आठ माले का तो आपने उसका चार माला काम किया और उसके आपको एक पैसा नहीं मिला है अब्धी तक जो आपने 2013-2014 में काम किया था ठीक है तो फाइनल बिलिंग हुआ ही नहीं है फाइनल बिलिंग हुआ नहीं है मतलब आपने बिल दिया है मतलब ठीक है लेकिन उन्होंने वो बिल अकाउंट में जमा अभी तक नहीं किया और आपके इसमें कर्रेस्पोंडेंस में क्या होता है क्या पता चलता है अपने उनके साथ इमेल बेजा होगा क्या किया है अच्छा तो आप क्या कर सकते हैं उसके लिए में में गया हो और वो प्रोशेट साल हुए अचेल अपचा में मतलब में मीडिया में मम क्या नाम है स्माल मीडिय में इंटरप्राइजस का जो बॉडिर पर सांद किया होता है और तो बेसिकली यह है अच्छा मट्रियल को लेके आप कुछ कह रहे हैं थे के मट्रियल बोलो इधर से उधर रेकंसाइल करते हैं सामान लिया जाता है रेकंसाइल करने में इसा सब शॉटेज हुआ तो अभी यह बिल्डिंग में काम कर रहे हमारा काम सोड़ा के लिए रुपा है साइट सुपरवाइजर यह कहेगा कि बाजी के बिल्डिंग से मट्रियल लेके आओ जो आपका साइट नहीं अपना साइट में इसका मतलब कि वह शॉटेज अब दूसरे कॉंट्रेक्टर को होने वाला है और वह उसके वेस्टेज में गिना जाएगा और उसको डेविट नौट मिलेगा या उसको फटका पढ़ने की पूरी समावना है उसको नहीं बताया जाता है तो साइट के उपर यह सारी चीजें होती है साइट एंजिनियर्स इस तरह के जुगाड किये करते हैं कि उधर से माल लेलो इधर डाल दो शॉटेज पढ़ रहा है तो यह सब करो अब यह सब करने से क्या होता है कि दूसरा जो प्रॉप पर और कॊंट्रैक्रटर हुआ उसका लॉस हो जाता है तो इस तरह से लुद्गाके साइट पर काम आरा है हमें यहीं बताना साहा। अच़रा अब और कुछ आप यह देहां थे कि आपने भी देखाए कुछ और कोण ऐसे सब्सक्राइब आयदो कि मुधे आध। अग्य। होता है बोलने को तयार है दर है हमको भी बहुत दर है इसके लिए भरोसा है कुछ तो होएगा दर के हमको नहीं मिलेगा उत्ते प्रेमेंट मिलेगा और आपने बड़े-बड़े कॉंट्रेक्टरों को भी बर्बाद होते हुए दिखा है वो साइट के वह अमरे उन्हें जो लोग 30-35 बिल्डिंग काम किया हो भी अपना करोड रुपया दाल के फस गया है उतना तकम को मालूम है उनका बाद में पैसा आया ने आया उतना तो यह है लोधा कासारियो का कड़ अब हम देखेंगे यानि पलावा सिटी के दूसरे हिस्से में क्या हुए है और एक कॉंट्रेक्टर हमारे साथ में बैठे हुए है अब हम उनसे चर्चा करेंगे कि उनके यहां कैसे चला है क्या हुआ है धन्यवाद